असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस-ए-इत्तेहाद-उल मुस्लिमीन यानी AIMIM के बिहार में पांच विधायकों में से चार 29 जून 2022 को राष्ट्रीय जनता दल में शामिल हो गए। इन चार विधायकों में जोकीहाट विधायक शाहनवाज, बहादुरगंज विधायक अंजार नईमी, कोचाधामन विधायक इजहार असफी और बायसी विधायक सय्यद रुकनुद्दीन अहमद शामिल हैं। AIMIM के पास अब बिहार में सिर्फ एक विधायक बचा है, अमौर विधायक सह पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष akhtarul iman। वहीं पार्टी विरोधी गतिविधि का आरोप लगाकर AIMIM ने बिहार के अपने पहले MLA किशनगंज के पूर्व विधायक कमरुल होदा को पार्टी से निष्कासित कर दिया है। लेकिन सीमांचल में AIMIM की एक बड़ी जीत के बाद डेढ़ साल के अंदर ही पार्टी इस हालत में कैसे पहुंच गई? इसी सवाल का जवाब तलाशने के लिए पिछले कुछ दिनों में हमने AIMIM के नेताओं और चार बागी विधायकों से बात की। एक तरफ जहां AIMIM के नेता कहते हैं पार्टी को इतनी बड़ी बगावत का अंदाजा या इसकी खबर नहीं थी, वहीं दूसरी तरफ चारों बागी विधायकों का दावा है पार्टी के हैदराबाद मुख्यालय तक इसकी खबर थी, लेकिन इसे रोकने के लिए पर्याप्त कोशिशें नहीं की गईं। यहां तक कि इस दौरान पार्टी के नेताओं को बिहार दौरे के लिए भी कहा गया, लेकिन उन्होंने इस ओर ध्यान नहीं दिया।
नहीं, ऐसे कोई संकेत हमारे हमें नहीं थे।
आप लोगों को बिल्कुल ही नहीं पता था पार्टी टूटने वाली है?
जी बिल्कुल नहीं था, ऐसे कोई संकेत हमारे पास नहीं थे।
मेरे ख्याल से तो ये कहना बहुत गलत होगा क्योंकि तमाम यहाँ की मीडिया में खबर चल रही थी।
वो जितने बार भी अफवाहें चली, अख्तर साहब ने उन्हें बताया, और जब भी इस किस्म की अफवाहें चली, मैंने ख़ुद तमाम जो एम एल एस थे उनसे मैंने ख़ुद पर्सनल बात की, और वो भी हमेशा मुझे यही कहते थे ऐसी कोई बात नहीं है भाई साहब, ये अफवाहों पे अफवाहों की बात है। क्योंकि मैं पर्सनल हर किसी से राब्ते में रहता था, पर्सनल हर किसी से बात करता था, जो भी विधायक गए हैं उनसे बाज़ाब्ता राब्ते में था।
भाई कोई उसूली इख्तलाफ होता तब ना कोई बात करते, इन लोगों को छुप के अपना सौदा करना था, तो जाहिर है कि ज़मीर का सौदा छुप के ही किया जाता है, तो इन लोगों ने किया।
आखिरी टाइम जब टीवी पे ये सब न्यूज़ चला था, उनका फ़ोन आया था, मैंने कहा कि फ़िलहाल ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन आप आ जाइए। तो बोले कब आए? तो हम कहे कि 24 को विधानसभा चल रहे, तो उन्होंने बोला था, अब क्या मजबूरी थी नहीं आई।
अच्छा, उस वक्त तो लोग ध्यान नहीं दिए इधर।
अब ध्यान नहीं, देखिए बड़े लोग हैं, पूरा भारत देखते हैं, थोड़ा सा मशगूलियत तो रहती है।
मेरे ख्याल से दो घंटा में हम लोग फाइनल किए।
अच्छा।
इससे पहले से ही बात दो तीन महीना से चल रही थी। हमने सदर साहब को आगाह करते रहा और जब उस पर भी कोई ध्यान नहीं दिए तो फिर हैदराबाद भी कहा गया कि भाई यहाँ के विधायक लोगों को आकर के समझाइए और विधायक जो हम लोग बने हैं तो हम लोगों को कुछ दिक्कतदारी हो रही है, उस पर आकर के कुछ अपना टिप्पणी कीजिए, कुछ मशवरा दीजिए।
लेकिन नहीं सुना।
पार्टी छोड़ने वाले चारों विधायकों में जोकीहाट के एमएलए शाहनवाज राजद और तेजस्वी यादव के सबसे ज्यादा करीबियों में से रहे हैं। यही वजह है कि AIMIM नेता akhtarul iman भी पार्टी तोड़ने में शाहनवाज की मुख्य भूमिका मानते हैं। लेकिन शाहनवाज कहते हैं, सभी चार विधायक सर्वसम्मति से राजद में शामिल हुए हैं।
सरदार किसको कहे, बिकने के लिए हर कोई तैयार था, लेकिन अगुवाई का काम जाहिर है कि शाहनवाज साहब का दिल उचाट था बेचारे का, जा जा के छुप छुप के मिलना और उधर राजद का मुसल्लत कर दिए गए थे, है ना, है ना, और लोग उन पर खाते उठते बैठते कमरे में सफ़र में राजद के जासूस लोग उनके साथ लगे रहते थे। जाहिर है कि इन्हीं का काम है।
मैं समझता हूँ चाहे वो इजहार असफी साहब हो, हमसे काफ़ी लंबा, आ, क्या कहते हैं सियासत, राजनीति में रहे हैं। रुकनुद्दीन साहब पहले हमसे कई बार विधायक हो चुके हैं। अंजार नईमी साहब भी हमसे कई साल पहले सियासत में आए हैं। बहरहाल जब एक समूह कोई फैसला लेता है तो वो सबका इक्वल फैसला होता है, सबके क्या कहते हैं मर्जी का फैसला होता है, कोई कहीं किसी को लेके नहीं जा सकता है।
2020 विधानसभा चुनाव के लिए टिकट बंटवारे के बाद से ही पार्टी पर टिकट बेचने के गंभीर आरोप लगते रहे हैं। कोचाधामन विधायक इजहार असफी कहते हैं, उनके अलावा बाकी तीनों से टिकट के लिए पैसे लिए गए थे। बहादुरगंज विधायक अंजार नईमी कहते हैं, उनसे टिकट के लिए पैसे तो लिए ही गए, लेकिन साथ ही पार्टी के पुराने कार्यकर्ताओं को भी मोटा पैसा देने को कहा गया। कार्यकर्ताओं को पैसे देने की बात जोकीहाट विधायक शाहनवाज भी मानते हैं। AIMIM bihar प्रभारी माजिद हुसैन ऐसे आरोपों से इनकार करते हैं। प्रदेश अध्यक्ष akhtarul iman ये जरूर मानते हैं कि सिक्योरिटी के लिए कुछ पैसे जमा करवाए गए थे।
जब टिकट का बारी आया तो आज देख रहे हैं उसको, हमको आज उसको हो रहा है, आज कल, कल खबर आ रही है हमको हो रहा है, तो मालूम हुआ कि जिसका थैला जितना वेटेज होगा वो उनको मिलेगा। तो इस तरह की तो खैर ये सिस्टम है, अब क्या बोलेंगे हम लोग। अब ऐसे स्थिति में उस वक्त इतने इसमें चले गए थे तो बड़ा मुश्किल हो रहा था पीछे लौटना।
देखिए, टिकट में पैसा हमारे लिए कोई मानी नहीं रखा।
अच्छा,
टिकट में कितना दिया होगा, 10 लाख, 25 लाख, 50 लाख ही दिया होगा। हम नहीं, मैंने नहीं दिया, 25 लाख 50 लाख कोई दिया होगा, लेकिन हमने 10-12 करोड़ रुपया पिछले 3 साल में, आज से पिछले 3 साल मैंने इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद भी इतना रुपया लोगों में हम दिल लोगों की ज़रूरत में हम खर्चा किया।
आपने दिया था?
उसमें ऐसा कोई बात नहीं है। हमसे तो टिकट में पैसा नहीं लिया और लोगों से सुनते हैं लिया है तीनों आदमी से।
जो लोग 50-50 लाख की मेडिकल इमदाद लेकर यहाँ पर आके बांटते हैं वो तुमसे पैसे लेंगे। जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन 20-20 लाख के वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स, दवाएं कोविड में आके यहाँ पे बांटती है, वो तुम उनको पैसे दोगे। जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इससे पहले के फ्लड्स में और अब फ्लड्स में लाखों रुपए की इमदाद अवाम में बांट रही है, ये तुम हमको पैसे दोगे।
का लाल हो तो साबित कर दे, कोई माई का लाल तो साबित हो।
तो फिर फिर सारे कैंडिडेट सारे कैंडिडेट पैसे वाले ही क्यों?
बल्कि मैं ये कहूँगा, बल्कि बल्कि मैं ये कहूँगा कि पार्टी ने उन लोगों से कुछ ज़र ज़मानत ली कि ताकि तुम इलेक्शन के ज़माने में, पिछले दिनों में हुआ था, ये कैंडिडेट हमारा इलेक्शन में आकर के भाग रहा था पैसा मांग 2015 के असेंबली इलेक्शन में, तो पार्टी ने यह तय किया कि जो लोग इलेक्शन लड़ना चाहते हैं वो अपना पैसा यहाँ पर जमा करें, और पार्टी के पास जितना उन लोगों ने पैसा जमा किया उससे दोगुनी रकम पार्टी ने उस पर खर्च किया।
को लेकर।
सिक्योरिटी के लिए एक लिमिटेशन होता है, एक लिमिटेशन होता है कि एक ये तो अनलिमिटेड था, उसके बावजूद भी वो टिकट लेने के बाद भी उनके वर्कर्स जो सीनियर वर्कर्स थे उनके लिए भी मजबूर किया गया।
अच्छा। अच्छा।
खाली वही नहीं, एक हमदर्दी की बात जो बोलते हैं पार्टी से, पार्टी से एक बैच भी अगर कह दे कि एक बैच हमको मिला तो मैं एहसानमंद रहा था पार्टी का कि पार्टी ने मुझे कुछ दिया, लेकिन एक बैच तक नहीं।
अच्छा, उनको भी मतलब पैसा देने को कहा गया। जी जी। जी।
वहीं जानकार ये भी मानते हैं कि पार्टी ने अपने भरोसेमंद पुराने कार्यकर्ताओं को टिकट न देकर आखिरी वक्त पर पार्टी में शामिल हुए लोगों को टिकट दिया, इसलिए उनका पार्टी छोड़ना जीतने के बाद से ही तय था। बस वो सही समय का इंतजार कर रहे थे। चारों बागी विधायकों में से सिर्फ एक इजहार असफी पहले से पार्टी से जुड़े थे। अंजार नईमी चुनाव से कुछ महीने पहले ही पार्टी में शामिल हुए थे, तो वहीं रुकनुद्दीन और शाहनवाज चुनाव के समय ही पार्टी में आए थे। इस सवाल पर माजिद कहते हैं, AIMIM एक पॉलिटिकल पार्टी है। सर्वे में जो जीतने वाला दावेदार लगा उसे पार्टी ने टिकट दिया और वो जीते भी।
मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक सियासी जमात है और जब सियासी जमात होती है तो सियासी जमात के तौर पे काम करती है और जब इलेक्शन लड़ती है तो वहाँ पे मुकामी रुझान मालूम करती है और इन तमाम का नाम रखते हुए वहाँ पे इन कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक डिटेल सर्वे किया गया। सर्वे करते हुए उन जगहों पे नाम फाइनलाइज किया गया। क्या उसका कामयाबी नहीं मिली? जो नाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जिसको टिकट दिया, क्या वहाँ पे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाबी नहीं मिली? क्योंकि असदुद्दीन ओवैसी साहब का एक वर्चस्व था, उसके साथ एक ताकतवर उम्मीदवार, एक अच्छे उम्मीदवार की भी ज़रूरत थी।
2020 विधानसभा चुनाव में कामयाबी के बाद AIMIM ने संगठन पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। रुकनुद्दीन कहते हैं, यहाँ तक कि उनके जिले पूर्णिया में 2020 के बाद से जिला अध्यक्ष तक नहीं है। अंजार कहते हैं, बार बार कहने के बावजूद पार्टी ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। वहीं शाहनवाज मानते हैं, धीरे धीरे सीमांचल और पार्टी मुख्यालय हैदराबाद के बीच फासला बढ़ता चला गया। माजिद कहते हैं, ये विधायक अपनी नाकामयाबी छुपाने के लिए ऐसा कह रहे हैं। संगठन की जिम्मेदारी उन्हें ही दी गई थी।
चुनाव जीतने के बाद निरंतर हम लोगों ने प्रयास किया कि संगठन ऑर्गेनाइजेशन मजबूत हो बिहार में। इस संदर्भ में हमने जो प्रभारी थे बिहार के, उनसे भी कई बार रिक्वेस्ट किया कि 2020 के बाद से पूर्णिया जिला में जिला अध्यक्ष नहीं है, न किसी प्रखंड में कोई अध्यक्ष है।
अच्छा।
एक पुरानी कमेटी चली आ रही है जो कुछ लोगों के पॉकेट में है और ऑर्गेनाइजेशन का विस्तार नहीं हो रहा है। अब मसला क्या था, उन लोगों के द्वारा भी कोई एक्शन नहीं हुआ। प्रदेश अध्यक्ष तो बार-बार समय ले रहे थे कि पंचायत चुनाव के बाद, ईद के बाद, बकरीद के बाद, मुहर्रम के बाद, ये लगातार दो साल से सिलसिला चला आ रहा था। इसमें और भी हमारे जो साथी हैं उन लोगों ने कहा कि इस पार्टी का विस्तार नहीं होगा, ये चंद लोगों की पार्टी बनकर रह जाएगी और असदुद्दीन ओवैसी साहब के मिशन को जन जन तक पहुंचाना इस ऑर्गेनाइजेशन में बड़ा मुश्किल है।
हम लोग जैसे जीत किया है, शुरू दिन से ही हमारे जो रियासती सदर हैं उनसे ये मुतालबा किया जा रहा था कि उस संगठन का गठन, मतलब संगठन का गठन किया जाए, लेकिन होने पता नहीं क्यों नहीं वो संगठन का गठन कर रहे थे।
जी।
हम लोग कम से कम उनको बोले कि पूरे बिहार में नहीं, कम से कम सीमांचल का ही कीजिए। वैसे तो हम लोग वहाँ पटना रहते थे तो बाहर से भी और दीगर जिला से भी लोग आकर के बात करते थे कि भाई संगठन आप लोग बना नहीं रहे हैं, या हम लोग को मेंबर बनने के लिए फ़ोन किया करते थे। तो उनसे बात, लेकिन पता नहीं वो संगठन क्यों नहीं बनाना चाह रहे थे या क्यों, क्या मकसद था उनका।
कहीं ना कहीं जो है हमारे जो साथ थे या हम चारों के साथ एक समस्या आ रही थी, वो नेतृत्वहीन की थी।
अच्छा।
कोई लीड करने वाला नहीं था, कोई लीड करने वाला नहीं था।
हम्म।
तो सब लोग, और अब, अब ये सच्चाई है, कहीं ना कहीं थोड़ा हम लोग को एहसास था कि क्या कहते हैं, हैदराबाद दूर है।
उनसे कभी पूछ लीजिए कि पार्टी ने पूर्णिया की जिम्मेदारी किसको दी थी।
अच्छा।
ये अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह उनकी आंखों पे पर्दा डाल दिया है, वो अपनी नाकामयाबी आपके सामने बोल रहे हैं।
हम्म।
पूर्णिया की जिम्मेदारी असदुद्दीन ओवैसी साहब ने खुद रुकनुद्दीन साहब को दी थी कि अब ऑर्गेनाइजेशन को मजबूत करें, मगर शायद कोई दूसरे कामों में वो मसरूफ़ थे जो अपनी नाकामयाबी आपके सामने बता दिया।
अच्छा।
ये पार्टी की नाकामयाबी नहीं है, हमने तो उन पे एतबार किया था ना। अब हमें आपके ज़रिए से पता चल रहा है कि वो ऑर्गेनाइजेशन बनाने में नाकामयाब है।
अब देखते हैं विधायकी में भी कितना कामयाब होते हैं।
मजबूत संगठन न होने के साथ साथ पार्टी का पक्ष और विपक्ष की विचारधारा की बाइनरी में फिट न होना भी कुछ विधायकों को जीतने के बाद से खटकता रहा। वो कहते हैं, हम कब तक पेंडुलम की तरह झूलते रहें।
हम लोग सदन में भी बैठते थे तो हम लोगों का ये था कि जैसे सदन में बैठने का मतलब है कि आपको किसी एक पक्ष में रहना है, या तो फिर पक्ष में रहिए या विपक्ष में रहिए।
हम्म।
लेकिन हम लोग को हम लोग ऐसा पेंडुलम की तरह झूल रहे थे <clears throat> कि हम लोग ना पक्ष में रहते ना विपक्ष में, विपक्ष के थे।
अच्छा। हम्म।
तो हम लोग बल्कि अक्सर सदर साहब से इस बात पर डिस्कस होता था, तो मुद्दों के आधार पर हम लोग समर्थन देंगे। भाई मुद्दा क्या है, या तो फिर आप पक्ष में रहिए या विपक्ष में रहिए।
इन विधायकों के पार्टी में शामिल होने से पहले भाजपा बिहार की सबसे बड़ी पार्टी थी, लेकिन इनके पार्टी में शामिल होते ही राजद 80 विधायकों के साथ प्रदेश की सबसे बड़ी पार्टी बन गई। असफी और नईमी कहते हैं, प्रदेश में हो रही राजनीतिक हलचल से उन्हें लग रहा था कि सरकार में उलटफेर की संभावनाएं हो सकती हैं। ऐसी सूरत में सबसे बड़ी पार्टी बनने में राजद की मदद करना उन्होंने सही समझा।
साढ़े बारह बजे हम लोग हाउस गए, वहीं पर विचार बना कि सरकार अजब नहीं के दो दिन में भाजपा वाला अपना मुख्यमंत्री दे दे, क्योंकि पार्टी बड़ी भाजपा थी और दूसरे नंबर की पार्टी राजद थी।
अच्छा। हम्म।
तो पहले दावत अगर होता तो हम समझते हैं कि भाजपा को होता, इसलिए उसको भी रोकने के लिए हम लोगों ने राष्ट्रीय जनता दल में जाके शामिल हुए।
इन चार विधायकों में से दो राजद को ही हराकर विधानसभा पहुंचे थे, एक ने कांग्रेस को हराया था, जबकि चौथे के विरुद्ध राजद जिला अध्यक्ष का परिवार चुनाव लड़ा था। इसलिए आने वाले दिनों में राजद की स्थानीय राजनीति में उथल-पुथल की संभावनाएं हैं। जोकीहाट विधायक शाहनवाज 2020 से पहले राजद के ही विधायक थे। 2020 विधानसभा में पार्टी ने उनका टिकट काटकर उनके बड़े भाई सरफराज आलम को टिकट दे दिया था, जिससे नाराज शाहनवाज ने AIMIM टिकट पर चुनाव लड़ लिया और राजद टिकट से चुनाव लड़ रहे अपने भाई को मात दे दी। फिलहाल अररिया के पूर्व सांसद सरफराज आलम भी राजद में ही हैं।
हमेशा निगेटिव बातें क्यों करते हैं? ये क्यों नहीं बोलते हैं कि कहीं क्या पता दोनों भाई फिर एक जगह आ गए, क्या पता हम दोनों भाई के बीच अच्छा रिश्ता यहीं से कायम हो जाए।
क्या सच्चाई है, मतलब रास्ते रिश्ते ठीक हो गए?
आप अरे रिश्ता हर कोई चाहेगा, इसमें बुराई क्या है? इसमें यही तो परिवार होता है, यही ना परिवार होता है,
मतलब आप पुरानी पुरानी बातें भुला गए आप लोग, है ना? जी। हम्म।
यही परिवार हो सकता है। अब अल्लाह क्या चाहते हैं, ऊपर वाली क्या मर्जी है, हम तो चाहेंगे कि हम लोग मिलजुल के आगे बढ़ें।
बायसी विधायक सैयद रुकनुद्दीन अहमद ने वरिष्ठ राजद नेता हाजी अब्दुस सुबहान को चुनाव में हराया था। हाजी अब्दुस सुबहान हाल में ही संपन्न विधानसभा परिषद चुनाव में भी पूर्णिया अररिया किशनगंज क्षेत्र से राजद उम्मीदवार थे।
कोई मतभेद नहीं है। हाजी साहब सीनियर आदमी हैं, हाजी साहब हमारे फादर से भी चुनाव लड़े हैं, हमसे भी लड़े हैं और इस दो परिवार में ही बायसी की राजनीति का निरंतर इलेक्शन हुआ है।
जी।
अब जब हम लोग राजद में आए हैं, राष्ट्रीय जनता दल में, तो पार्टी का फैसला जो होगा वो सर्वमान्य होगा।
कोचाधामन विधानसभा पूर्व में राजद का गढ़ रहा है। यहाँ से पहले राजद के वरिष्ठ नेता मरहूम तस्लीमुद्दीन, फिर akhtarul iman पार्टी के विधायक रहे हैं। 2020 विधानसभा चुनाव में असफी के खिलाफ किशनगंज राजद जिला अध्यक्ष सरवर आलम के पिता शाहिद आलम ने चुनाव लड़ा था।
भाई टिकट का मालिक हम हैं, टिकट का टिकट हर पार्टी के अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष ही टिकट का फाइनल करते हैं, जो बेहतर समझेंगे करेंगे आला कमान लोग।
नहीं, आपको क्या लगता है कुछ आश्वासन मिला है पार्टी की तरफ से? जी। कुछ आश्वासन नहीं मिला है कि आने वाले दिनों में आपको दिया जाएगा?
उस इसमें हमसे तो गुफ्तगू करने का मौका नहीं, मैं बोल रहा हूँ ना कि मुझे दो घंटे का सिर्फ समय मिला, उसी दो घंटे में जिन जिन लोगों से मेरा टेलीफोन से राब्ता हुआ वही सिर्फ बात हो सकी, उसके बाद और कोई बात नहीं हो सकी।
हम्म। हम्म।
उधर अंजार नईमी ने कांग्रेस विधायक तौसीफ आलम को चुनाव में मात दी थी। तौसीफ भी हाल में ही संपन्न विधानसभा परिषद चुनाव में भी पूर्णिया अररिया किशनगंज क्षेत्र से अपनी पार्टी के उम्मीदवार थे। साथ ही तौसीफ कोचाधामन विधायक इजहार असफी के दामाद भी हैं।
अरे तो हाईकमान तय करेगा, हम लोग तो आए हैं तो हम तो उसी उम्मीद से आए हैं कि नेक्स्ट भी होगा तो लोगों ने ऐसी और भी किया है कि भाई वो सीट राजद का अब जब हम सिटिंग है तो हमको ही मिलेगा, जाहिर सी बात है।
आने वाले दिनों में सीमांचल में AIMIM के लिए जहां एक मजबूत संगठन बनाना एक चैलेंज है, तो वहीं राजद को अपने पुराने और नए नेताओं को एक साथ लाने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी।